हे गाइज, कैसे हो आप लोग? बहुत बहुत स्वागत है आपका SUPERFASTCLASSES YouTube channel में। गाइज इस वीडियो में हम देखने वाले हैं Chemistry का एक काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मेंडलीफ की आवर्त सारणी और आधुनिक आवर्त सारणी में अंतर। जी हाँ गाइज, इससे रिलेटेड आप लोग के एग्जाम में कहीं ना कहीं क्वेश्चन पूछता ही पूछता है, क्योंकि देखिए इससे कई ठे क्वेश्चन बन जाता है। लाइक कभी-कभी क्या होता है कि आप लोग के ये, आप लोग के एग्जाम में ये भी पूछ देता है कि मेंडलीफ की आवर्त सारणी का नियम लिखिए, या कभी-कभी ये भी पूछ देता है कि आधुनिक आवर्त सारणी का नियम लिखिए। तो गाइज ये अंतर इसमें आप दोनों में देख लोगे तो आप लोग का इसी से तीन क्वेश्चन तैयार हो जाएगा। एक तो अंतर हो जाएगा, और ये मेंडलीफ की ये इधर आवर्त सारणी का नियम है और इधर ये आधुनिक आवर्त सारणी का नियम है। तो आधुनिक आवर्त सारणी और मेंडलीफ की आवर्त सारणी का नियम भी क्लियर और इसमें अंतर भी क्लियर हो जाएगा। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखते रहिए, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। आ, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले, जिससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो गाइस फर्स्ट क्वेश्चन आप लोग देख सकते हो, तत्वों को उनके परमाणु भारों के वृद्धि क्रम में व्यवस्थित किया गया है। ओके गाइज, और इसमें परमाणु भारों के वृद्धि क्रम में व्यवस्थित किया गया है, और यही आधुनिक आवर्त सारणी में परमाणु क्रमांकों के वृद्धि क्रम में व्यवस्थित किया गया है। ठीक है, तो ये फर्स्ट अंतर है गाइज। आप लोगों ने पढ़ा होगा आ, ऐसे मेंडलीफ की आवर्त सारणी में इसका नियम कि तत्वों के पर, भौतिक तथा रासायनिक गुण उनके परमाणु भारों के आवर्ती फलन होते हैं, और बल्कि आधुनिक आवर्त सारणी में आप लोगों ने पढ़ा होगा कि तत्वों के भौतिक व रासायनिक गुण उनके परमाणु क्रमांकों के वृद्धि क्रम में व्यवस्थित किए गए हैं। तो उसी का ये छोटा रूप है, आप लोग जो मैं बोला उसको भी एक अंतर में लिख सकते हो। ओके गाइज, चलिए जो सेकंड अंतर है उसे देखते हैं। सेकंड अंतर क्या है, इसमें आठ वर्ग हैं। ठीक है गाइज, जो मेंडलीफ की आवर्त सारणी है उसमें आठ वर्ग है, प्रत्येक समूह को उप समूह ए और बी में विभाजित किया गया है। ओके गाइज, और यहाँ आप लोग देख सकते हो इसमें 18 वर्ग है, जो आधुनिक आवर्त सारणी है उसमें 18 वर्ग है तथा समूह को, ठीक है, यानी प्रत्येक समूह को उप समूह में वर्गीकृत, वर्गीकृत नहीं किया गया है। ठीक है गाइज, ओके, इसमें जो समूह है उनको उप समूह में वर्गीकृत यानी बांटा गया है, और इसमें जो समूह है उनको उप समूह में नहीं बांटा गया है। ओके गाइज, तो ये सेकंड अंतर हो गया। चलिए जो थर्ड अंतर है उसे देख लेते हैं। थर्ड अंतर क्या है कि अक्रिय गैसों के लिए कोई समूह निर्धारित नहीं है, आ, नहीं किया गया है, क्योंकि उस समय अक्रिय गैसों की खोज नहीं हुई थी। ओके गाइज, जिस समय मेंडलीफ की आवर्त सारणी बनी थी उस समय अक्रिय जो गैसें हैं उनकी खोज नहीं हुई थी, इसलिए उसमें अक्रिय गैसों का कोई स्थान नहीं दिया गया, आ, दिया गया था। और आगे चलकर अक्रिय गैसों की खोज हुई तब उसमें संशोधन किया गया और अक्रिय गैसों को समूह 18 में रखा गया। तो इसमें आप लोग देख सकते हो मेंडलीफ के आवर्त, सॉरी आधुनिक आवर्त सारणी में कि अक्रिय गैसों को समूह 18 में रखा गया है। ओके गाइस, तो ये थर्ड अंतर हो गया। देखिए अगर आपको पूछ दे कि आधुनिक आवर्त सारणी का नियम नियम लिखिए, तो ये जितना इस साइड में अंतर बता रहा हूँ ना, ये सब इधर वाला सब क्या है कि आधुनिक आवर्त सारणी का नियम है, और इधर वाला आप लोग का मेंडलीफ की आवर्त सारणी का नियम है। तो अगर कोई एक पार्टिकुलरली बोले कि आधुनिक आवर्त सारणी का नियम लिखिए तो इस साइड वाला आप लोग लिख दोगे ये आधुनिक आवर्त सारणी का नियम है और इधर ये मेंडलीफ की आवर्त सारणी का नियम है। ओके, और अंतर अगर कहे तो इस तरह आप लोग दो खाने बना लीजिएगा और इधर लिखते रहिएगा जिस तरह इसमें लिखा गया है। ओके गाइज, चलिए अगला हम अंतर देखते हैं गाइज। अगला अंतर हम लोग का थर्ड तो हो ही गया। चलिए अब हम हम लोग का जो चौथा अंतर है उसे देखते हैं गाइज। चौथा अंतर आप लोग देख सकते हो क्या है। देखिए चौथा अंतर है आप लोग का कि इस आ, इस आवर्त सारणी में हाइड्रोजन का स्थान निश्चित नहीं था। ओके गाइज, यानी जो मेंडलीफ के आवर्त सारणी थी उसमें जो हाइड्रोजन यानी एच था उसका स्थान निश्चित नहीं था। और वही आधुनिक आवर्त सारणी में गाइज मैं बता दूं कि इस आप लोग देख सकते हो यहाँ लिखा गया है कि इस आवर्त सारणी में हाइड्रोजन को प्रथम समूह तथा प्रथम आवर्त में रखा गया है, यानी इसमें हाइड्रोजन का एक निश्चित स्थान है जो आधुनिक आवर्त सारणी है। तो आप ये लिख सकते हो कि मेंडलीफ की जो आवर्त सारणी है उसमें हाइड्रोजन का निश्चित स्थान नहीं था और वहीं आधुनिक आवर्त सारणी में हाइड्रोजन का एक निश्चित निश्चित स्थान है। ओके गाइज, चलिए अगला अंतर देखते हैं गाइज। अगला अंतर पांचवा अंतर आप लोग देख सकते हो, इस आवर्त सारणी में समस्थानिकों के लिए कोई स्थान नहीं था। ओके गाइज, यानी जो आधुनिक सॉरी मेंडलीफ के आवर्त सारणी थी उसमें समस्थानिकों के लिए कोई स्थान नहीं था। और वहीं देखिए आधुनिक आवर्त सारणी में समस्थानिकों के लिए उचित स्थान मिला। ओके गाइज, यानी एक उचित स्थान है। चलिए आ, ये पांचवा अंतर हुआ। छठवां अंतर और अंतिम अंतर हम आ, जो अंतिम अंतर है लास्ट अंतर है उसे देख लेते हैं। देखिए इस आवर्त सारणी में संक्रमण तत्वों को आप लोग देख सकते हो भी आई यानी सातवें समूह में रखा गया है। ओके गाइज, और इधर आप लोग देख सकते हो आधुनिक आवर्त सारणी में इस आवर्त सारणी में संक्रमण तत्वों को दीर्घ आवर्तों के मध्य में रखा गया है। तो ये छठवां और अंतिम अंतर है। तो इस तरह आप लोग को ये छः ठे अंतर है, आप लोग छः मतलब ये छः को एकदम अच्छे से क्लियर कर लीजिएगा क्योंकि इससे रिलेटेड आप लोग को एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा ही पूछेगा। तो बस इस वीडियो में इतना ही। I hope आप लोग को ये वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में भी शेयर करें। तो बस थैंक यू.